पशुपती पारस की एक सीट की जिद ने दिखा दिया NDA से बाहर का रास्ता चिराग पास्वान को क्यों मिल दी तवज्जो? हाजीपूर सीट आखिर क्यों बन गई है सबसे इंपोर्टेंट? आईए जल्दी से नजर डाल लेते हैं कि क्या कुछ एक्वेजन है राम विलास पास्वान के बाद LJP में टूट पड़ी तो दो गुट बने LJP का एक कुट पशुपती पारस के साथ आया वहीं दूसरा चिराग पास्वान के साथ लेकिन दोनों ही BJP के साथ खड़े दिखाई दिये फिर हैरान करने वाली बात ये है कि सीट शेरिंग में चाचा पशुपती पारस का पत्ता क्यों साफ हो गया पत्ता साफ होता हुआ दिखाई दे रहा है पशुपती पारस को BJP ने एक भी सीट नहीं दी है और कहा ये जा रहा है कि पशुपती पारस की जिद ने ही उन्हें एंडिये का बाहर का रास्ता दिखा दिया है जिद हाजिपूर सीट से ही चुनाव लड़ने की हाजिपूर सीट पशुपती पारस और चिराग दोनों ही मांग कर रहे थे सीट की हाजिपुर सीट वो सीट है जहां से राम विलास पासवान चुनाव लड़ते थे और नौ बार लगातार लोग सभा सांसर भी चुने गए हैं 2019 में पहली बार यहां से पशुपती पारस चुनाव लड़े थे और फिर लोग सभा पहुँचे अब यह समझना बहुत जरूरी है कि क्या हाजिपुर सीट का मतलब खुद राम विलास पासवान का होना है राम विलास पासवान ने 1977 में सबको चौका दिया था जब उन्होंने जन्ता पार्टी के टिकेट पर चुनाव लड़ा था और कॉंग्रस पार्टी के कैंडिडेट को सवा चार लाख मतों से जबरदस तरीके से सीट पर मात दी थी और ऐसा पहली बार हुआ था इसके लिए राम विलास पासवान का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज किया गया था वहीं अगर साल 1984 और 2009 को छोड़ दें तो राम विलास पासवान इस सीट से 9 बार सांसत चुने गए उनका दबदबा इस सीट पर लगातार बना रहा उन्होंने 2014 में आखरी बार यहां से चुनाव लड़ा था और फिर वो राजिसभा चले गए थे और उसके बाद साल 2019 में उनके भाई चोटे भाई पशुपती पारस यहां से खड़े हुए और जीत भी गए पशुपती पारस की यह जीत राम विलास की विरासत मानी गई हाजिपूर सीट इसलिए खास है क्योंकि यह राम विलास पासवान की पहचान बन गई थी इसी सीट से लड़कर राम विलास खुद को दलितों का सबसे बड़ा नेता स्थापित करने में काम्याब हो पाए थे जब वो केंदर में रेल मंतरी थे तो उन्होंने हाजिपूर में रेलवे का रीजनल आफिस भी खुलवा दिया था जिसके बाद से ही उन्हें काम करने वाले नेता के रूप में पहचान मिली राम विलास पासवान की विरासत को आगे बढ़ाने के लिए खुद चिराग पासवान उनके बेटे और उनका छोटा भाई पशुपती पारस दोनों के अंदर ललक रही है दोनों ही चाहते हैं इस विरासत को आगे बढ़ाना एंडिये ने हाजीपूर सीट पशुपती को ना देकर चिराग पासवान को दे दी है जबकि सूत्र कहते हैं कि बीजेपी पशुपती को समस्तिपूर सीट दे रही थी लेकिन पशुपती की जिद थी थी कि वो हाजीपूर सीट से ही चुनाव लड़ेंगे और उनकी जिद के बाद उन्होंने केंदरी मंत्रीपत से स्तीफा दे दिया चिराग को संभवता इसले भी प्रेफरेंस मिली क्योंकि चिराग पहले भले ही NDA का हिस्सा न रहे हूँ लेकिन उन्होंने BJP या फिर NDA पर किसी तरह का कोई हमला नहीं किया उन्होंने खुद को पधानमती नरेंद्र मोदी का हनुआन बताया चिराग जनता के बीच पहुँचकर खुद को राम विलास का असली उत्रा धिकारी बताते रहे हैं और पार्टी को तोड़ने वालों के खिलाफ अपनी नाराजगी भी समय समय पर चिराग पासवान जाहिर करते रहे हैं पिछले साल जुलाई में चिराग पासवान दोबारा NDA में आ गए थे और NDA का हिस्सा बनते ही उन्होंने सबसे पहले हाजिपूर सीट पर दावा ठोका था हाजिपूर का गड़ित क्या है चलिए आए वो भी जान लेते हैं तो राम विलास पासवान दलितों के बड़े नेता थे और उनके बेटे चिराग पासवान को जन आशिरवाद यात्रा के दोरान जिस तरह का जबर्दस समर्थन मिला उससे ये समझा जा सकता है कि आज भी हाजिपूर का जो कोर वोटर है वो चिराग पासवान के साथ ही है बिहार में महस 5 फीसदी पासवान वोटर्स है और ये राम विलास पासवान के लॉयल वोटर्स माने जाते हैं और अब इनका समर्थन उनके बेटे चिराग पासवान को मिलने की उम्मीद जताई जा रही है चिराग के आने से NDA को सीधे सीधे 5-6 पीसदी वोट मिल जाएंगे बीजेपी के लिए ये किसी बोस्टर डूस से कम नहीं होगा और इसलिए बीजेपी ने पशुपती पारस के उपर चिराग पास्वान को तवज्जो दी एक तथी ये भी है कि जब रामविलास का निधन हुआ था उसके बाद पशुपती पारस के चिराग पास्वान को लेकर खराब बढ़ताव की वज़े से जनता की सहानुबूती का फायदा भी चिराग पास्वान को मिल सकता है और इसलिए हर तरीके से पशुपती पारस के उपर चिराग पास्वान को बीजेपी तबजो दी